बरेली के फरीदपुर क्षेत्र में 16 साल के किशोर की हत्या कर दी गई, जिसके बाद किशोर का शव गन्ने के खेत में मिला। इसके साथ ही गले में मफलर कसा हुआ था। वहीं सूचना पर पहुँची पुलिस ने शव को अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया। साथ ही मृतक के परिजनों ने तीन नामजद समेत अन्य के खिलाफ रिपोर्ट भी दर्ज करवाई है। जानकारी के अनुसार फरीदपुर थाना क्षेत्र के पदारथपुर गाँव में आजाद का शव कलीन नगला गाँव के नजदीक गन्ने के खेत में मिला, जहाँ पर मफलर से उसका गला घोटा गया था। तो वहीं किशोर के चेहरे और गले पर चोट के निशान पाए गए हैं। पुलिस फील्ड यूनिट और डॉग स्क्वाड ने घटनास्थल का निरीक्षण किया। मृतक के परिजनों ने गाँव के ही तीन नामजद सहित अन्य अज्ञात के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाई है। परिजनों का आरोप है कि आरोपी की लड़की दो माह पहले गाँव के युवक के साथ चली गई थी, तभी से आरोपी रंजिश मनाने के लगा था, जहाँ पर आरोपी का शक था कि आजाद लड़की और लड़के की बातचीत करता है, जहाँ पर फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।